नेहा के किचन में आप लोग का स्वागत है। I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं रेसिपी लेके आ गई हूँ चटनी वाला आलू, जो कानपुर और उन्नाव का फेमस डिश है। इसको वहाँ की शादियों में बनाया जाता है। चलिए एक बार रेसिपी देख लेते हैं। उसके लिए चाहिए चार से पाँच स्पून हमें घी, थोड़ा सा मेथी दाना, हाफ़ स्पून सौंफ, हाफ़ स्पून है जीरा। इसको अच्छे से चटकने देंगे। उसके बाद यहाँ ऐड करेंगे तीन से चार हरी मिर्च। आप अदरक भी ऐड कर सकते हैं, अदरक मैं नहीं ऐड की हूँ। आलू हमें बड़े साइज़ का नहीं लेना है, इतना ही छोटा लेना है। अगर इससे भी छोटा रहे तो बहुत अच्छा है। चलिए इसको घी में कुछ घी में पाँच से छः मिनट भून लेंगे आलू को। एक अच्छा सा कलर आने देंगे, चलाते हुए भूनेंगे इसको। बराबर चलाते रहना है। इसको ढक के पकाएँगे पाँच मिनट। ढक के पकाने से क्या होगा, पानी छोड़ेगा। यहाँ एक चटनी बना लेते हैं, क्योंकि चटनी वाला आलू है। तो यहाँ मैं अदरक ले ली हूँ, पाँच से छः हरी मिर्च ली हूँ, दस से बारह काजू ले ली हूँ। थोड़ा सा धनिया पत्ती ऐड करेंगे, थोड़ा नहीं मतलब अच्छे क्वांटिटी में जाएगा धनिया, क्योंकि चटनी वाला आलू बन रहा है। इसका फाइन सा एक पेस्ट बना लेंगे। चलिए आलू को देख लेते हैं। तो मैं कह रही थी जब आलू पानी छोड़ता है तो जगह बनाता है, तो जो घी हम डाले हैं अंदर तक घी जाएगा आलू में, तो उसका बहुत अच्छा स्वाद आएगा। अब ऐड करेंगे यहाँ पे थोड़ा सा नमक, क्योंकि आलू में नमक का भी स्वाद आना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो बिल्कुल फीका फीका लगेगा, खाने में अच्छा नहीं लगेगा। और यहाँ पे मैं चार से पाँच स्पून ऐड करूँगी दही। दही यहाँ आप ज़्यादा भी कर सकते हैं, मैं इतना ही ऐड कर रही हूँ। चार से पाँच स्पून यहाँ मैं ऐड कर दी दही। दोनों को मिक्स करेंगे और दही और घी का जुगलबंदी देखिए कितना अच्छा लग रहा है। इसको ढक के कुछ देर पकाएंगे। ये दोनों का फ्लेवर बहुत अच्छा आलू में आएगा। ढक के पकाएंगे। चलिए भूनते हुए इसको पका लेंगे। यहाँ पे दही बिल्कुल नहीं फटा है, क्योंकि दही को बराबर चलाते रहेंगे। अब नमक थोड़ा और ऐड करेंगे यहाँ पे, क्योंकि दही भी अच्छे से भून गया है। पहले भी मैं नमक कम ऐड की थी, अब यहाँ पे और नमक ऐड कर दी तो बहुत अच्छा स्वाद आएगा। और दही भी भून गया है।
थोड़ी देर और भुनेंगे। देखिए घी छोड़ने लगा है। और जब भी आप लोग चटनी वाला आलू बनाएँ तो घी में बनाएँ और पानी में यहाँ ऐड कर दी। अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ढक के पकाएँगे। चलिए एक मसाला इसका तैयार कर लेते हैं। वन स्पून लिए हैं तिल, वन स्पून लिए हैं अलसी, वन स्पून लिए हैं यहाँ काली मिर्च। इसको अच्छा सा भून के एक पाउडर बनाएँगे। और आप लोग से एक प्यारी सी रिक्वेस्ट है, अगर मेरी वीडियो थोड़ी भी आप लोग को अच्छी लगती है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। यहाँ पे हाफ़ स्पून नमक मैं ऐड की हूँ, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। देखिए ये भून गया है बिल्कुल, अपना अलसी, तिल और काली मिर्च निकालते हैं। ठंडा होने के बाद इसका एक पाउडर बना लेंगे। चलिए आलू के तरफ़ चेक कर लेते हैं आलू को। एक आलू निकाल के चेक कर लेते हैं। सबसे बड़ा आलू मैं निकाल के चेक की हूँ, एट्टी परसेंट पक गया है। देखिए बिल्कुल अच्छा भुन गया है। जो चटनी बनाए थे उसको ऐड कर देंगे यहाँ पे। अगर आप टमाटर ऐड करना चाहते हैं तो चटनी डालने से दो तीन मिनट पहले आप टमाटर भी ऐड कर सकते हैं बड़ा बड़ा टुकड़ा में। लेकिन मैं यहाँ टमाटर ऐड नहीं कर रही हूँ, मैं चटनी वाला ही बना रही हूँ तो टमाटर ऐड नहीं कर रही हूँ। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा अमचूर पाउडर डालेंगे, हाफ़ स्पून। आप लेमन का भी यूज कर सकते हैं। चटनी वाला आलू बन के बहुत अच्छा तैयार हुआ था और इस रेसिपी से एक बार आप लोग भी ट्राई करिएगा, आप लोग का भी बन के बहुत अच्छा तैयार होगा और घर वाले बहुत तारीफ़ करेंगे। और इसको घी में ही बनाइए, ये कानपुर और उन्नाव के साइड में बनता है शादियों में, बहुत फेमस डिश है वहाँ का ये चटनी वाला आलू। देखिए घी कैसे सेपरेट होने लगा है, काजू भी अपना भुन गया है, भुन के बिल्कुल तैयार हो गया है। चलिए इसको गर्मा गर्म परोसते हैं। देखिए कलर कितना अच्छा मतलब लग रहा है इसका, बहुत अच्छा बन के तैयार हुआ है। इसको बिल्कुल गर्मा गर्म नहीं खाना है, हल्का सा गुनगुना में खाइए तो बहुत अच्छा स्वाद आएगा। और जो मैं मसाला पाउडर बनाई थी अलसी और तिल के साथ, अगर आपके पास अलसी तिल नहीं है तो आप जीरा और काली मिर्च का पाउडर बना के भी यूज कर सकते हैं। पाउडर जो बनाई थी ऊपर से थोड़ा सा गार्निश करेंगे, थोड़ा सा लाल मिर्च भी ऐड करेंगे ऊपर से। इस रेसिपी से एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करिए। देखिए खाने में भी बहुत अच्छा बना था। Thanks for watching.